Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं एप्पल की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन सी वैकेंसीज आउट की गई हैं, कौन सी पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, सबसे इंपॉर्टेंट बात स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कैसे करना है, हर एक चीज़ को स्टेप बाय स्टेप डिटेल में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर देना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट की जा चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.glory.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे तो आपको फर्स्ट नंबर पे हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम न लेते हुए बात करेंगे एप्पल की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में। सबसे पहले वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना। सबसे पहले आप इस वीडियो को किस लोकेशन से देख रहे हैं, आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिख देना, ताकि आपकी लोकेशन के जितने भी वैकेंसीज आए ज़्यादा से ज़्यादा हम उसको कवर कर पाए। तो ज़रूर से मेंशन कर देना अपनी लोकेशन के साथ अपनी क्वालिफिकेशन। बात करें हम एप्पल की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पे कोई लोकेशन की बाउंडेशन नहीं है। आप इंडिया में किसी भी विलेज, डिस्ट्रिक्ट, सिटी, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करना इन वैकेंसीज के लिए स्टार्ट हो चुका है। डिटेल में कवर करेंगे कौन कौन सी वैकेंसीज हैं, कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना है, क्या आपका इसमें वर्क रहने वाला है और क्या आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। तो वीडियो को एंड तक आपने ज़रूर से देखना है। इसके अलावा एप्पल की जो वैकेंसीज आई हुई है ना, इसमें कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी है, मतलब किसी टाइप की कोई इन्वेस्टमेंट नहीं रहने वाली है, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है। एप्पल की जो वैकेंसीज आई है ना, work from home and office दोनों तरीके से आपकी ये रहने वाली है, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट रहने वाला है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें इस बार काफ़ी टाइप की वैकेंसीज है जो आउट की गई हैं, जिसमें अगर आपकी ये वर्क फ्रॉम होम है तो आपको काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटी भी इसमें मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पोस्ट से। फर्स्ट कौन सी पोस्ट है जो आउट की गई है? सबसे पहले जो इसमें पोस्ट है वो आउट की गई है स्पेशलिस्ट के लिए। इसमें आप, आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है, चाहे आप मेल कैंडिडेट है चाहे आप फीमेल कैंडिडेट है, आप किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं। सो ये आपके लिए प्लस पॉइंट रहने वाला है। आप किसी भी क्वालिफिकेशन बैकग्राउंड से है, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं।
आपको अपनी लोकल लैंग्वेज आती है तो ये एडवांटेज आपको मिलने वाली है। यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया आपको अपनी लोकल लैंग्वेज की नॉलेज है तो आप इसके लिए एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसके लिए आपका स्पेशलिस्ट की पोजीशन के लिए क्या आपका इसमें वर्क रहने वाला है, तो इसमें आपको एक अच्छा कस्टमर एक्सपीरियंस डिलीवर करना होगा। ये आपकी एबिलिटी इसमें होनी चाहिए, कस्टमर को किस तरीके से आप हैंडल कर सकते हैं, मतलब उनको कोई प्रॉब्लम ना आए, आप उनको रेजोल्यूशन दे पाए वो भी एक्टिवली। ये स्किल्स आप में इसमें रिक्वायर्ड है, तो आप में से है तो आप इसमें अप्लाई इसके लिए कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट आपके इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होने वाले हैं। बाकी एप्पल के जो भी प्रोडक्ट्स हैं या जो भी इनके सर्विसेज है वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी ही जाने वाली है और ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी आपको सैलरी पे की ही जाती है। टाइप ऑफ जॉब की बात करें तो ये आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करना इसके लिए स्टार्ट हो चुका है। इसमें टोटल तीन से चार टाइप की वैकेंसीज आउट हुई हैं। वन बाय वन मैं आपको दोनों का बताऊंगी क्या क्या एलिजिबिलिटी इसमें रहने वाली है, कैसे आपको इसके लिए अप्लाई करना होगा। इसके अलावा अदर स्किल्स की अगर बात करें, पीपल स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब आप लोगों को किस तरीके से अप्रोच कर सकते हैं। इसके अलावा गुड लिसनर आप होने चाहिए, मतलब सामने वाला क्या चीज़ बोल रहा है वो आप अच्छे से सुन पाए, आपको अच्छे से समझ में आ पाए, बस ये चीज़ें यहाँ पर रिक्वायर्ड है। अब ये तो है पहली पोस्ट। अब हम बात करते हैं सेकंड कौन सी पोस्ट आउट हुई है, इसके लिए क्या वर्क है एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहने वाली है। एज it is हम थर्ड का डिस्कस करेंगे एंड लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कैसे करना है, प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके बताऊंगी, फिर आपको बताऊंगी सिलेक्शन ज्वाइनिंग कैसे होने वाली है। सेकंड पोस्ट की अगर हम बात करें, ये भी स्पेशलिस्ट की पोजीशन के लिए है, ये है टेक्निकल स्पेशलिस्ट की पोजीशन के लिए। ये भी बहुत ही बढ़िया प्रोफाइल के लिए अपडेट आया है, आप में से इसके लिए हर कोई अप्लाई कर सकता है। तो इसमें अगर बेसिकली वर्क की बात करें तो आपको कस्टमर सपोर्ट प्रोवाइड करनी है, जैसे जो कस्टमर यानी कि जो क्लाइंट है जब वो पहुंचते हैं क्या क्या उनको नीड है वो सारी चीज़ें आपको देखनी है। ये बेसिक आपका वर्क इसमें रहने वाला है। बाकी इनके जो भी चेंजेस आते हैं प्रोडक्ट्स में वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन तो एप्पल प्रोवाइड करता ही है टाइम टू टाइम। इसके अलावा अगर हम बात करें अदर रिक्वायरमेंट्स की तो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है आप में फ्लुएंसी होनी चाहिए लोकल लैंग्वेज की, ठीक है। आपकी जो भी लोकल लैंग्वेज है उसकी फ्लुएंसी आप में होनी चाहिए, मतलब आपको पढ़ना और लिखना उस लैंग्वेज में आना चाहिए। ये बेसिकली चीज़ें यहाँ पर रिक्वायर्ड है। क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए भी डिस्क्राइब नहीं की है, आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर हम यहाँ पे स्किल्स की बात करें, इस पोस्ट के लिए एक्सीलेंट टाइम मैनेजमेंट स्किल्स आप में होने चाहिए। विद इन टाइम आपको किस तरीके से आप वर्क को कंप्लीट कर सकते हैं वो स्किल्स आप में इसमें रिक्वायर्ड है, मतलब आप पंचुअल होने चाहिए टाइमिंग को लेकर। ये बस चीज़ें यहाँ पर रिक्वायर्ड है, तो आप में है तो अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं थर्ड पोस्ट के बारे में। इसमें भी आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है, चाहे मेल है चाहे फीमेल है। डायरेक्टली हायरिंग इसमें भी आपकी होने वाली है विदाउट एग्जाम, किसी टाइप की कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं है, कोई लोकेशन का बाउंडेशन नहीं है। और हाँ, एक चीज़ मैं मिस कर गई, कोई एज की बाउंडेशन भी नहीं है। आप किसी भी एज ग्रुप में आते हैं ना, आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड पोस्ट की अगर हम बात करें तो ये आउट की गई है ऑपरेशंस एक्सपर्ट के लिए वैकेंसीज है, ये भी एज ऑफ फ्रेशर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस वाले पोस्ट के लिए आपको बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल रही है, वो क्या है, वो कैंडिडेट जो एप्पल जैसी रिप्यूटेड कंपनी में जॉब करना चाहते हैं, यहाँ पे आप दो तरीके से कर सकते हैं इस वाली प्रोफाइल के लिए। अगेन रिपीट करूँगी क्योंकि इसको आप पार्ट टाइम भी कर सकते हैं, फुल टाइम भी कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन भी किया हुआ है, both full time and part time jobs are available. इसके लिए रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली आपका वर्क रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम यहाँ पे क्वालिफिकेशन या स्किल्स की बात करें तो आपको क्विकली थिंकिंग के स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब एट ए टाइम आप किस तरीके से सोच सकते हैं। सपोज that आपके सामने क्वेश्चनिंग आ गई एकदम से, आप उसको किस तरीके से सोच के उसका रेजोल्यूशन दे सकते हैं, वो स्किल्स आप में सिर्फ रिक्वायर्ड है और कुछ भी यहाँ पर नहीं मांगा गया है। इसके अलावा आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग टास्क परफॉर्म करने होंगे, मतलब प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आप में होने चाहिए। इसी के साथ इस पोस्ट के लिए लीडरशिप स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब किस तरीके से आप किसी को लीड कैसे कर सकते हैं, वो आपको स्किल्स इसमें रिक्वायर्ड है। इसी के साथ स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब किसी चीज़ को ऑर्गेनाइज कैसे आपको करना है, वो बस आपको चीज़ें रिक्वायर्ड है और कुछ भी यहाँ पर नहीं मांगा गया है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है आपको मैनेज करना है। इसके अलावा आपको अपनी लोकल लैंग्वेज आती है तो आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं। थर्ड वाली पोस्ट के लिए तो और भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि आप इसको part time and full time दोनों तरीके से कर सकते हैं। और एक चीज़ उन्होंने यहाँ पे क्लियरली डिस्क्राइब की हुई है, you will need to be flexible with your schedule, मतलब आप अपने स्केड्यूल के अकॉर्डिंगली इसमें वर्क कर सकते हैं। इन्होंने ये भी मेंशन किया है your work hours will be based on business needs, इनकी बिजनेस नीड्स के अकॉर्डिंगली आपके वर्किंग आवर्स डिपेंड करने वाले हैं। तो आप इसको अपने तरीके से भी वर्क कर सकते हैं। आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं उसमें भी कर सकते हैं, फुल टाइम करना चाहते हैं उसमें भी कर सकते हैं। अब ये तो होगी सारी की सारी वैकेंसीज। अब बात आती है इसके लिए अप्लाई कैसे करना होगा, तो मैंने आपको अप्लाई के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे, नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। लास्ट में आपको देखने को मिल जाती है रिक्वायर्ड लिंक, जिसमें पहला लिंक आपको मिल जाता है लिंक वन टू थ्री, ठीक है, तीनों पोस्ट का एज it is जैसे हमने पहले डिस्कस किया स्पेशलिस्ट की, उसके बाद टेक्निकल स्पेशलिस्ट की की है, उसके बाद ऑपरेशंस एक्सपर्ट की, वन बाय वन आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। सपोज that आपने थर्ड लिंक पे क्लिक किया, जो मैं आपको पार्ट टाइम वाला पहले बता देती हूँ। सो ये वाली थर्ड पोस्ट जो हमने डिस्कस किया, यहाँ पे देखिए क्लियरली मेंशन किया है both full time and part time jobs are available. जो जो मैंने आपको क्वालिफिकेशन स्किल्स बताए हैं वो सारी के सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने डिस्क्राइब की हुई है, आप रीड भी कर सकते हैं। क्या आपका इसमें बेसिकली वर्क रहने वाला है, हर चीज़ उन्होंने मेंशन यहाँ पे की हुई है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई करना है, आपको दिखाऊंगी कैसे अप्लाई करना है। उससे पहले सेकंड पोस्ट का भी आपको दिखा देती हूँ कौन सी पोस्ट है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। अगर आप सेकंड वाले लिंक पर क्लिक करेंगे, टेक्निकल स्पेशलिस्ट की है, जो जो वर्क रहेगा वो हम ऑलरेडी डिस्कस यहाँ पे कर चुके हैं, इसके लिए भी आप सीधा जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे फर्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि हमने स्पेशलिस्ट की डिस्कस की है, ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब बात आती है आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, सेम प्रोसीजर है अप्लाई करने का। सो आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करें तो सबमिट सीवी पे क्लिक करके सबसे पहले आपको अपना एक रिज्यूमे अच्छा सा अट्रैक्टिव सा बनाना है, क्योंकि इसी के बेसिस पे आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होने वाली है।
सारी चीज़ें इसी पे डिपेंड आपकी करती है, तो वो आपको अपलोड कर देना है। इन केस एप्पल आईडी मांगेगा वो आप वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं अपनी एप्पल आईडी। उसके बाद आप सारी डिटेल्स फिल करके अप्लाई कर सकते हैं। आपका नेम, क्वालिफिकेशन, आपकी लोकेशन क्या है, email ID, contact number and other required information fill करके सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक करके आपका ये सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम आपको इसमें नहीं आने वाली है। अब आपने अप्लाई तो कर दिया, अब जिन भी कैंडिडेट की शॉर्ट लिस्टिंग होने वाली है, अब मैं अगेन रिपीट करूँगी, शॉर्ट लिस्टिंग आपकी रिज्यूमे के बेसिस पे होने वाली है, तो रिज्यूमे आपको एक अच्छा सा अट्रैक्टिव साइज के लिए जरूर से बनाना है, ठीक है। उसके बाद आपको कॉल आती है एचआर की तरफ से या ईमेल के थ्रू आपको बताया जाएगा कि आपकी शॉर्ट लिस्टिंग हुई है रिगार्डिंग इंटरव्यू, उसके बेसिस पे आपकी बस इसमें सिलेक्शन होने वाली है। तो आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स के लिए एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको ऑलरेडी दिया हुआ है। चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.